आ कि है मैं यह थी आँ दिन कई सारी जो फ्रेंट है वो कुछ हपने रहता हैं कि सर ब्योई के लिया यह बोटन इ stuff लिए तो ऊपड के लिए इंफर्मेटिव होगे टी कि आज के इस वीडियो में हम लोग जो बोईलर एटेंडेंड या निकि जो बोईलर ऑपरेटर होते हैं जो फर्स्ट क्लास सेकेंड क्लास अगर उनका जो इस भाईवाई एक्जाम है या वो एक्जाम के लिए प्रिपरेशन करना चाहते है हैं बनना चाहते हैं तो उनके लिए कौन से बुक इश्फूल होंगे उसको हम लोग आज एक वीडियो में देखेंगे तो देखिए इसमें आपका बेश्ट बुक फोर बोईलर एटेंडेंडेंड फर्स्ट क्लास और सेकेंड क्लास जो फर्स्ट क्लास होंगे उनके लिए देखिए इस exam को preparation करने के लिए यानि कि ऑलर अटेंडेंड के लिए आप जो परिप्रेंडेंड करना चाहते हैं तो आपको इस exam में आपका basic ही पूचा जाता है बहुत जाद अपका advanced level पर नहीं पूचा जाता है एक overview आप जो work करते हैं उसी से related पूछा जाता है फिर भी आपको थोड़ा सा अगर अच्छे से prepared करना है तो उसके लिए अगर मैं book जो है अगर prepare करूँगा तो ये आमिया रंजन मलिक जी का book है वो है practical boiler operation engineering and power plant ये बहुत अच्छा book है और ये B.O.E. label तक आपको help करेगा यानि कि आप इसमें पूरा इसका theory जो है आप अच्छे से समझ पाएंगे practical level पे इसमें पूरा subject wise जो है वो दिया गया है ठीक है power plant का पूरा practical basis पे काभी अच्छा book है और ये English में ही है और अभी हम लोग आगे देखेंगे कि आप English में भी ले सकते हैं और Hindi में भी इभिन कोई अगर Marathi candidate है तो उनके लिए भी book मैं बताऊंगा तो ये एक पहला book हो गया दूसरा जो book है ये एक boiler attendant करके आता है first and second class ये ब्योई एक्जाम के लिए भी है भाइबा एक्जाम के लिए लेकिन ये सभी में काम आएगा ठीक है ऐसा नहीं है कि आपका ब्योई के लिए ही स्टूडेंट है वो इसको प्रिपेर कर सकते है या इसी का जो book है वो Hindi version है यहाँ पर तो Hindi version यहाँ पर देखिए यह आपका Hindi में आपका available है सेम book है जो कि boiler attendant के लिए काफी informative होगा अब इसके बाद आप एक और book को consider कर सकते हैं जो कि handbook on boiler operation engineer ठीक है तो ये भी हिंदी medium के लिए है ठीक है ये भी हिंदी है ये भी हिंदी है ये भी हिंदी है बाकी ये सब book आपको कैसे लेना है तो आप आसपास कोई थोड़ा मुश्कील है इसलिए आप online flip card में ले सकते हैं ओके अब देखिए इसका में कोई link बेगरा नहीं दे रहा हूं अपने description book में क्योंकि काफी लोग समझेंगे ना कि पर्मोशन के लिए में कर रहा हूं आपके ऐसा कोई बात नहीं है पर्मोशन के लिए ये सब book में नहीं बता रहा हूं काभी सारे फ्रेंट पूस्ते हैं उनका एक्जाम होता है ठीक है तो जब पूस्ते हैं तो अलड़ी में कई सारे टॉपिक पर वीडियो बनाता हूं तो बुक के उपर भी मैं बना दिया ओके लोग जो है अपना हिंदी मीडियम ओला इंग्लिस मीडियम सेख्यू है यहीं सारे बुक होगा अगर इंग्लिस मीडियम का बात करें तो यह बुक काफी इंफ्रमेटिव होगे एदम भाइबा के लिए यह बुक काफी अच्छे से इसमें दिया हुआ है अगर आपको पूरा सब्जेक्ट वाइस पढ़ना है तो एयर माली का बुक पढ़ लीजे वो बहुत अच्छा है हिंदी के लिए यह पढ़ लीजे ओके तो यह होगा आज के वीडियो तो आई होप यह वीडियो आपके लिए इंफर्मेटिव लाओगा आप वीडियो अच्छा लगए तो फिलिस वीडियो को लाइक जरू करे और ऐसे इंफर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्स्राइब करें मिलेगा ने इस वीडियो में तब तक के लिए जह हिंद